Hey, welcome to Padhaipur 101। कैसे हैं आप लोग? तो आज हम लोग 23 november के जितने भी इंपॉर्टेंट current affairs हैं उनको फटाफट देख लेंगे। तो वीडियो शुरू करने के पहले अगर आपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो कर दो यार। तो पहला है department of archive archaeology and museum is celebrating world heritage week. तो वर्ल्ड हेरिटेज वीक जो है वो नाइनटीन्थ november से 25 november तक हो रहा है और इसको, अ, जो कंडक्ट करा रही है वो है department of archive archaeology and museum. Vineet Kumar takes over as the charge of CEO of KVIC. KVIC जो है वो खादी विलेज इंडस्ट्री कमीशन है जिस जो कि मुंबई में है और इसके हेड बने Vineet Kumar. Professor Venugopal Achanta become seventh Indian to be elected as member of International Committee for Weight and Measures. Weight and Measures जो स्टैंडर्ड कमेटी है जो कि पूरे वर्ल्ड में वेट, स्टैंडर्ड वेट और डिस्टेंस का जो यूनिट्स होता है उसको जो रेगुलेट करती है उसके मेंबर बने हैं Venugopal. Indian Ministry of Electronics and IT, MeitY and European Commission signed intent of cooperation on high performance computing. तो ये लोग टेक्नोलॉजी एडवांसमेंट के लिए दोनों ने कोलैबोरेट करा है, माइटी ने और यूरोपियन कमीशन। चलिए आगे देखते हैं हम लोग। Axis Bank has launch the seventh edition of Evolve for MSMEs. अब एक्सिस बैंक का मानना है कि वो डिजिटलाइजेशन और मॉडर्नाइजेशन, टेक्नोलॉजी के एडवांसमेंट के थ्रू एमएसएमई सेक्टर को बूस्ट कर सकती है और इसके लिए उन्होंने सेवेंथ एडिशन लॉन्च किया इवॉल्व का, अ, जिसका थीम है Indian SMEs shifting gears for next level growth. ठीक है। Thirteenth bilateral naval exercise Naseem Al Bahar 2022 between India and Omani navy. India और ओमान के नेवीज के बीच में नसीम अल बहार ये कंडक्ट हुआ है मिलिट्री एक्सरसाइज जो कि थर्टींथ है। India will take over the chairmanship of global partnership on artificial intelligence from France. तो जीपीई का जो चेयरमैनशिप है वो इंडिया लेने जा रही है। ये थर्ड एडिशन है global annual partnership artificial intelligence का। और ये जो जीपीई है ये क्या करती है कि कोई भी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के, अ, सेक्टर में कोई भी एडवांसमेंट होता है तो उसको मॉनिटर करना कि वो सोसाइटी के लिए कितना फिजिबल है ही नहीं, क्योंकि artificial intelligence is indeed a very vibrant topic, very vibrant. इसका बहुत स्कोप है, इसका पॉजिटिव इम्पैक्ट भी है, इसका निगेटिव, निगेटिव इम्पैक्ट भी पड़ सकता है। जिस तरह से साइबर क्राइम इस बार बढ़ रहा है और साइबर जो वर्चुअल वर्ल्ड है जिस तरह से होल्ड कर रही है, तो इसको रेगुलेट करना बहुत ज़रूरी है कि जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस हम डेवलप कर रहे हैं वो ह्यूमैनिटी के लिए कैसी है, और इसको रेगुलेट करने के लिए ये एक ऑर्गेनाइजेशन है जो इस पर काम करती है, वॉच डॉग का। According to 7th edition of RBI statistical publication titled Handbook of Statistics on Indian States, Karnataka has topped the total installed capacity of grid interactive renewable power. अब ये जो लिस्ट आया है इसमें कर्नाटका टॉप पे आई है कि रिन्यूएबल एनर्जी रिसोर्सेज, चाहे वो विंड से हो, वाटर से हो या कोई भी रिन्यूएबल बायोगैस से हो, तो उसमें सबसे टॉप पे कौन है? तो कर्नाटका है। सेकंड पे तमिलनाडु है, थर्ड पे गुजरात है, फॉलोड बाय महाराष्ट्र है। ठीक है, Bob Iger return as Disney as CEO for two years. तो बॉब आइगर जिन्होंने पाँच साल पहले ये रिटायर्ड हो गए थे वो डिज्नी से, उसके बाद वो अभी फिर डिज्नी को अपलिफ्ट करने के लिए वापस से सीईओ बन के वापस रिटर्न मारे हैं। South Western Command of Indian Army conducted a integrated fire power exercise Shatrunash in Thar desert on twenty second November. तो ये शत्रुनाश जो है ये चेक करने के ट्वेंटी फर्स्ट नवंबर, ये शत्रुनाश जो है ये चेक करना फायर पावर और coordination between the soldiers check करने के लिए ये शत्रुनाश जो है वो एक्सरसाइज किया गया थार डेजर्ट में, जिसमें इंडियन एयरफोर्स भी फायरिंग में थी, ताकि जब अभी कुछ ऐसा सिचुएशन आए तो उसमें इंडियन आर्मी एयरफोर्स जो है एयरफोर्स वो कंबाइंड वे में कैसे कॉम्बैट कर सकती है, तो ये प्रैक्टिस उसको लेके थी। नेक्स्ट है PM Modi distributes over 71,000 appointment letter for new recruits under Rozgar Mela. Rozgar Mela के वर्चुअली इकहत्तर हजार अपॉइंटमेंट लेटर्स पीएम मोदी ने डिस्ट्रीब्यूट करें। Duties on 100% traffic lines to be eliminated by Australia under landmark Indian Australian Economic Cooperation and Trade Agreement ECTA, जो कि australia और इंडिया के बीच में साइन हुई है। जब australia ने 100% जो ट्रैफिक लाइन है उसको हटा दिया, अब दोनों कंट्रीज़ के बीच में जो बायलैटरल कोऑपरेशन है, जो ट्रेड है वो बहुत हैसल फ्री होके वो ग्रो करेगा और चाइना जैसे मीडिएटर की ज़रूरत अब इंडिया और australia को नहीं है। Fourth edition of Indo Pacific Regional Dialogue to be held in Delhi from November twenty third to twenty fifth. तो ये जो फोर्थ एडिशन है इंडो पैसिफिक रीजनल डायलॉग का वो दिल्ली में होने जा रहा है। GOM group of ministers panel में recommend 28% for online gaming. अभी कुछ दिन पहले ही सरकार ने बताया था कि ऑनलाइन गेमिंग या ऑनलाइन वे में जो भी पैसे कमा रहे हैं उन लोगों पे फिलहाल कुछ टैक्स नहीं लग पाता था सही से, तो उन लोगों को भी अब जीएसटी के अंदर में लाया जाएगा और जीएसटी का टैब होगा 28% उन लोगों का। तो Kerala PM Pinarayi Vijayan dedicated country's biggest business jet terminal. तो ये कंट्री का बिगेस्ट बिगेस्ट जो है वो jet terminal, business jet, corporate aircraft ये सब के लिए जो एक टर्मिनल होता है वो सबसे बड़ा बना है केरला में। टोटल 4 टर्मिनल इंडिया में है, ये सबसे बड़ा है। ये ज़्यादा ही लेविश होगा, यहाँ पे सब कुछ होगा, वो पार्क, रूफ पार्क, पार्किंग, लाउंज, ये सारा कुछ यहाँ पे है। क्योंकि ये, ये सारा कुछ इसलिए हो रहा है ताकि हम लोग अपने बिजनेस सेक्टर को, जो हमारा टर्शियरी सेक्टर, सर्विस सेक्टर है, इन सब सेक्टर्स को बूस्ट कर सकें। वो हम लोग यहाँ पे वो इन्वायरमेंट दे सके, वो इकोसिस्टम दे सके कि बड़ी-बड़ी कंपनीज हमारे यहाँ अच्छे से बिजनेस कर सके। तो ये सारा कुछ उसी के लिए, उसी वे में बढ़ाया गया कदम है। IT Guwahati director T G Sitaraman has been appointed as chairman of All India Council for Technical Education AICTE के डायरेक्टर बने हैं टी जी सीतारामम। AICTE ये यूनिवर्सिटीज़ का रैंकिंग करती है, उनका कोर्स वोर्स डिसाइड करती है।
Airtel payment bank become first bank to launch face authentication e K Y C. E K Y C जो है फेस ऑथेंटिकेशन वाला एयरटेल पेमेंट बैंक वाले लाई। ये सब क्वेश्चन पूछता है, कोटक दे देगा एग्जांपल में, आदमी कंफ्यूज हो कोटक मार देता है। Air India turn out to be the most punctual airline. Air India जो है वो मोस्ट पंक्चुअल एयरलाइन अक्टूबर में निकली है, जबकि गो फर्स्ट जो है वो फर्स्ट, अ, बॉटम पे आ गई है। Novak जोकोविक defeated Norway's Casper Ruud to win sixth ATP. तो जो ATP association of tennis professionals title हुआ था उसमें नोवाक जोकोविक ने कैस्पर रूड को हरा दिया है और उन्होंने रोजर फेडरर के छः एटीपी टाइटल्स के रिकॉर्ड की बराबरी कर ली है। तो आज के लिए बस इतना ही। अगर वीडियो आपको पसंद आया तो प्लीज़ इसको शेयर कीजिए और कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए कि हम लोग और क्या इंप्रूव कर सकते हैं और आपको किस टॉपिक पे वीडियो चाहिए। Please comment. Thank you very much.